अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ mutton भुने हुए mutton की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो हम लोग बिना ovan और बिना tandoor के भुनने वाले हैं। ये बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने आधा किलो mutton ले लिया है। इसको छोटी छोटी बोटियाँ बना के अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। चिकना और चर्बी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए इसमें। हम लोग ने ये इसमें पपीते का पेस्ट डाला है एक चम्मच और आधा चम्मच हल्दी है, गरम मसाला है आधा चम्मच और नमक है आधा चम्मच, लाल मिर्च है एक चम्मच और धनिया पाउडर है एक चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट है एक चम्मच। इन सारे मसालों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए, आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालिए। ये दही है, दो से तीन चम्मच ले लेंगे छोटे चम्मच से। इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से पाँच से सात मिनट का टाइम दे के हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, ताकि मसाले जो हैं वो mutton में अच्छी तरह से लग जाएं। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, हम इसे रख देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए, ताकि जो कच्चा पपीता है वो अपना काम करे। एक से डेढ़ घंटे के बाद अब हमने इसे एक पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया है और गैस की फ्लेम हाई रख के हम इसे पानी सुखा लेंगे। हमें सिर्फ पानी सुखाना है, गलाना नहीं है, क्योंकि जो हमने कच्चे पपीते का पेस्ट लिया था उससे ये mutton अच्छी तरह से गल गया है। हमें और गलाने की ज़रूरत नहीं है, इसका पानी सुखा लेंगे हम। ये देखिए इसका पानी अच्छी तरह से सूख गया है। अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इस तरह से एक एक पीस उठा के हम इसको गैस के ऊपर भून लेंगे। अगर आपके पास स्कीवर्स हैं तो आप स्कीवर्स में लगा के भी भून सकते हैं। इस तरह से हमने सारे mutton को भून लिया है। अब इसी पतीले में हम वापस इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे। इसमें एक कटोरी रख देंगे और एक कोयले को अच्छी तरह से हम गर्म कर लेंगे और कोयले को भी इस कटोरी में रख देंगे। इसको tandoor वाली फीलिंग देनी है हमें। इस तरह से घी या तेल डाल के, बटर डाल के, आपको जो अच्छा लगे वो डाल के हम इसे ढक्कन ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर बाद में इसकी कटोरी निकाल लेंगे। पाँच मिनट बाद इसे मिक्स कर लेंगे।
ये अब बनके रेडी है। इसे इस तरह से नींबू डाल के हम सर्व कर सकते हैं अब। ये आप दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, हर किसी के साथ सर्व कर सकते हैं। और आप इसको वन मंथ के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज में। ये बहुत अच्छा बनता है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिए और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए कि आपका जो bhuna hua gosht है वो कैसा बना। और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।